Hello everyone, welcome back to the channel. तो दोस्तों, आज का जो वीडियो होने वाला है तुम्हारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है तो भाई समझ लो कि इस वीडियो में मैं जो तुम्हें बताने जा रहा हूं वो तुम्हें बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा हेल्प करने वाला है। देखो, बहुत सारे बच्चे ना यूट्यूब पे सर्च करते हैं कि एनिमेटर बनना है, vfx आर्टिस्ट बनना है, ग्राफिक्स डिजाइनर बनना है या फिर डिजिटल मार्केटर बनना है, मुझे क्रिएटिव फील्ड में जाना है, और उन्हें सही से कोई गाइड नहीं कर पाता, कोई भी गाइड नहीं करता है सही से। सारे लोग अपना धंधा चलाने के चक्कर में कह देते हैं कि तुम हमें ज्वाइन कर लो, मैं तुम्हें सिखा दूंगा, या ये कर लो वो कर लो, प्रॉपर गाइड कोई नहीं करता। तो आज की ये जो वीडियो है ना, उसको देखने के बाद तुम अपने लिए अपना जो गाइडेंस है, यानी कि career से रिलेटेड जो भी तुम्हारे डाउट्स हैं, सबसे पहला वो तुम खुद ही सॉल्व कर सकते हो। तो इस वीडियो को एंड तक देखना और रिक्वेस्ट करूंगा आप सबों से कि भाई प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और जो नोटिफिकेशन बेल है ना उसको दबाना मत भूलना, क्योंकि क्या हो क्या रहा है मैं अभी थोड़ा सा शॉर्ट बता देता हूं। होता यह है कि मैंने कई सारी वीडियोस रोटोस्कोपी के ऊपर हो या 3D industry, VFX industry, career से रिलेटेड, फ्रीलांस से रिलेटेड, मैंने कई सारी वीडियोस ऑलरेडी बना चुका हूं और वो चैनल पे है। लेकिन आप जब नोटिफिकेशन बेल ऑन नहीं करते हो तो होता यूं है कि उसकी नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलती, और जब आप 6-7 दिन बाद, 10 दिन बाद, 15 दिन बाद जब आप हमारे चैनल पे आते हो तो आपको लगता है कि सर ये वीडियो हमें चाहिए, लेकिन जो वीडियो आप डिमांड कर रहे हो वो वीडियो ऑलरेडी चैनल पे है। तो इसलिए notification bell please please, it's a request to all of you कि आप सब्सक्राइब कर लो चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो। यार हमारे चैनल का एनालिटिक्स मैं कल देख रहा था, उसमें अभी भी मेरा ऐसा ही सिचुएशन है कि 92% बंदे ऐसे हमारी वीडियो देख रहे हैं और भी लंबे टाइम तक देखते हैं जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है। भाई सब्सक्राइब करने में आपका कुछ नहीं जाता है, बल्कि आपको हेल्प होगा और मेरा भला होगा, थोड़ा मुझे सपोर्ट मिलता है, मुझे मोटिवेशन मिलता है, ताकि हम आप लोगों के लिए और भी तरीके तरीके के कंटेंट ला सके। और आजकल मैंने देखा ही है कि career के अलावा कितने सारे टेक्निकल टिप्स एंड ट्रिक्स भी आपके लिए लेकर आता हूं ताकि आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम ना हो। तो please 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 it's request to all of you कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलो बिना देर किए हुए अब वीडियो को शुरू करते हैं क्योंकि बहुत देर हो गई है, सॉरी फॉर that. देखो आज के इस वीडियो में मैं तुम्हें 7 टिप्स ऐसे बताने वाला हूं जो आपके career के लिए बहुत बेहतरीन हो सकता है, यानी कि आपकी career शानदार बन सकता है और इसमें आपको किसी की मदद लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो इसे ध्यान से सुनना क्योंकि career चूज करना इट्स नॉट लाइक that कि एक बार हमने career चूज कर लिया और फिर बीच में हमने इसको छोड़ दिया या फिर ऐसा नहीं होता है। career आप समझ रहे हो, ये वर्ड ना है छोटा सा लेकिन बहुत भारी भरकम वर्ड है, पूरा लाइफ आपका डिपेंड करता है इसके ऊपर। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना। तो आते हैं पहले टिप्स के ऊपर। तो दोस्तों जो सबसे पहला टिप्स है मेरे भाई वो है कि फर्स्ट लर्न अबाउट योरसेल्फ। पहले तो अपने आप को पढ़ो, अपने आप के बारे में समझो कि आपको क्या करने में मजा आता है, आपको कौन से चीज में इंटरेस्ट है।
कहां पे आपका दिल लगता है। सपोज मान लो आपको मैथ्स में दिल नहीं लगता, लेकिन आपको इंजीनियरिंग करने का बड़ा शौक है, आपको इंजीनियर बनने का शौक है, लेकिन मैथ्स में आपका मन उचट जाता है, मैथ्स पढ़ने में मन नहीं लगता, तो जाहिर सी बात है कि आपको इंजीनियरिंग में बड़ी तकलीफ होगी, ठीक है। ठीक उसी तरीके से सपोज मान लो कि आपको ड्राइंग करना बहुत अच्छा लगता है, पेंटिंग करना बहुत अच्छा लगता है, या क्रिएटिव चीजें करना बनाना बहुत अच्छा लगता है, तो आप समझ रहे हो, तो इससे आपको यह पता चलेगा कि आपका जो झुकाव है वो क्रिएटिव फील्ड में है। कई सारे बच्चे काउंसलर के पास आते हैं, वो एक छोटा सा टेस्ट लेते हैं और इन्हीं सब बातों को पॉइंट करते हुए वो आपको बता देते हैं कि आपको क्रिएटिव फील्ड में जाना और बड़ी आसानी से आप चले जाते हो, अच्छा खासा पैसा उन्हें पे भी करते हो। तो आपको जरूरत नहीं है, पहले आप खुद को समझो कि आपको क्या करना अच्छा लगता है। हाँ, अगर सपोज मान लो कि आपको एस्ट्रोनॉट बनने का शौक है, ठीक है, नासा में इंजीनियरिंग इंजीनियर बनने का शौक है, तो जरूरी नहीं है कि मैथ्स में दिल नहीं लगता है तो अब भी नहीं लगेगा, लगेगा अगर आपका वो पैशन है, अगर आपके दिमाग में वो बैठा हुआ है कि मुझे तो यही करना है, तो फिर कुछ भी कर सकते हो। मैथ्स ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से कर सकते हो, ठीक है। तो पहले अपने आप को समझो, अपने आप को टटोलो कि आपका झुकाव किसमें ज्यादा है, किसमें आपको ज्यादा मजा आता है, उस पॉइंट के ऊपर हम आगे काम करेंगे, ठीक है। तो दूसरा पॉइंट है रिसर्च। अब सपोज आपने अपने आप को टटोल लिया, आइडिया आपको लग गया कि आपको क्या करना है, तो अब आपको उसके बारे में रिसर्च करना है। जैसे उसमें कितने साल की पढ़ाई होगी, कॉस्ट कितना लगेगा, या फिर उसमें जॉब कैसे कैसे हैं, सस्टेनेबल कितना है, वो कितना इंडस्ट्री सस्टेन कर सकता है, नहीं कर सकता है, ये सारी चीजों को आपको उसके बारे में रिसर्च करना पड़ेगा। उसके लिए कौन कौन सी बेस्ट कंपनी है, उनका रिकॉर्ड क्या है, कितने साल से चल रहे हैं, ये सारी चीजें आपको वहां पे रिसर्च करना पड़ेगा। और इस पॉइंट पे अगर कहीं भी तुम्हें तकलीफ होती है तो मैं हूं भाई, मैं हूं तुम्हारे लिए, कभी भी मेरे को कांटेक्ट करो, कॉल करो, व्हाट्सएप करो, मैं हमेशा खड़ा रहूंगा as a brother, as a guardian. तो आप यहां पे रिसर्च करो, रिसर्च में कोई भी हेल्प चाहिए तो आप मुझसे कर सकते हो। जैसे रिसर्च के दरमियान एक चीज बताता हूं कि आपको, आपने कॉलेजेस सर्च कर लिए, सब कुछ सर्च कर लिए, आपको सब्जेक्ट मिल गया, सब कुछ मिल गया, लेकिन आपको पता चला कि यार इसको करने में कम से कम 25 से 30 लाख रुपए लगेंगे, एंड your father और your parents are not capable to like invest 25 lakhs, तो जाहिर सी बात है कि आपको न चाहते हुए भी यह फील्ड छोड़ना पड़ेगा। और अगर आपने थोड़ा सा गट्स दिखाया तो अपने बलबूते पे आपको लोन कराना पड़ेगा, एजुकेशन लोन लेकर भी आप पढ़ाई कर सकते हो। मैंने भी किया था, वो गट्स आपके अंदर होनी चाहिए। तो सारी चीजें फैक्टर करती हैं। अगर आपको अपना career बनाना है, career परस्यू करना है किसी भी फील्ड में, तो ये सारी चीजें मैटर करती है। आते हैं अगले पॉइंट पे। अगला है कि कंपैरेटिव्स, यानी कि कंपेयर ऑल्टरनेटिव्स। यहां पे आपको यह चीज जाननी बहुत जरूरी है कि इसमें एक एकदम क्रिटिकल से क्रिटिकल सिचुएशन अगर आ जाए तो उस टाइम पे हमारा क्या हो सकता है। जैसे अगर हम बात करें कोरोना का, आपने देखा कोरोना एक बहुत गंदा टाइम हमारे लाइफ से गुजरा है, उम्मीद है कि बहुत सारे लोगों के लाइफ से गुजरा होगा।
उस दरमियान काफी सारे आईटी फील्ड में काफी सारे जॉब से लोगों को निकाला गया, काफी सारे लोगों की सैलरी मतलब 40% दी जा रही थी, 60% कट कर दिया जा रहा था। बहुत सारे लोग जो कि लोअर स्टेज पे थे उनको एकदम निकाल ही दिया गया, उनकी जॉब चली गई, काफी सारे लोगों की जॉब चली गई। लेकिन अगर मैं बताऊं तो उस केस में, उस पर्टिकुलर टाइम में जो कोरोना वाला टाइम चल रहा था, उस टाइम में क्रिएटिव फील्ड में बहुत जॉब था। वीडियो एडिटर बम बम करके पैसा कमा रहे थे, vfx आर्टिस्ट लोग कमा रहे थे, ऑनलाइन वाले सिस्टम में जितने भी चीजें थी, ओटीटी प्लेटफॉर्म, वेबसाइट डिजाइनर, ये सारे काम कर रहे थे, क्योंकि बहुत सारी ऑनलाइन बिजनेस तब के टाइम में डेवलप हुआ। बहुत सारे जो कोचिंग इंस्टीट्यूट से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आए तो उनके लिए भी बहुत सारे टेक्नीशियन, बहुत सारे एडिटर, डिजाइनर की जरूरत पड़ी। तो ये चीज आपको कंपेयर करना होगा ऑल्टरनेटिव वे में कि यार एक क्रिटिकल से क्रिटिकल स्टेज में जाकर हमें क्या फेस करना पड़ सकता है। तो ये चीज भी आपको खुद ही डिसाइड करना पड़ेगा। अब एक चीज और ध्यान रखना कि आपको एक होता है एक पॉइंट, जो अगला पॉइंट है वो है ट्रांसफरेबल स्किल, यानी कि ऐसी स्किल आपको सीख लेनी है कि एक पॉइंट ऑफ टाइम पे जाकर अगर आप अपना जॉब स्विच कर रहे हो तो भैया उस वक्त वो काम आएगा कि नहीं आएगा। तो चीजें ऐसी भी आपको सीखनी है। जैसे सपोज मान लो कि आप एक मैकेनिकल इंजीनियर हो और आप होंडा के शोरूम में काम करते हो, ठीक है, होंडा के शोरूम में काम करते हो या टाटा में काम करो, कहीं पे भी आप काम कर रहे हो। तो अब एक चीज समझो कि एक टाइम ऐसा आएगा कि सपोज आपको लगा कि यार मुझे जॉब स्विच करनी है, तो आपको ये चीज समझना जरूरी होगा कि जहां पे आप स्विच करने वाले हो वहां पे आपका ये, ये वाला जो स्किल है वो काम आएगा कि नहीं आएगा। जैसे कुछ स्किल्स मैं बताता हूं, जैसे कम्युनिकेशन स्किल, ठीक है, टीम लीडिंग स्किल, ठीक है, टीम मैनेजमेंट स्किल, ये सॉफ्ट स्किल, ये सारी चीजें जो है ये ट्रांसफरेबल स्किल्स होते हैं। किसी भी फील्ड में जाओ ये आपको बहुत हेल्प करने वाला है। तो ये चीज भी तुम ध्यान में रखना जब आप इसको कर रहे होगे। अगला है make a plan and set goals. अब आप जो भी career आपने चूज किया, आपने सब कुछ देख लिया, कॉलेजेस ढूंढ लिया, सब कुछ कर लिया, अब यहां पे आपको एक प्लान बनाना होगा, एक गोल सेट करना होगा कि भाई किसी भी हालत में मुझे ये चीजें इतने दिन में या इतने साल में कंप्लीट करनी है और मुझे एक जॉब लेना है। कंपनी सेट कर लो कि मुझे इसी कंपनी में जॉब लेनी है। तो उससे क्या होगा कि उसके बारे में आप रिसर्च करोगे, उसके बारे में आपको पता चलेगा कि इसमें इंटरव्यू का प्रोसेस क्या है। आपको लिंक्डइन वगैरह में बहुत सारे लोग वहां के एम्प्लॉय मिल जाएंगे, तो उनसे भी आपको चीजें मिलेंगी। तो ये गोल अगर सेट कर लोगे तो आपको चलना आसान हो जाएगा, आप एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में आप चल पाओगे। नहीं तो होगा क्या कि आपके गोल सेट नहीं रहेंगे तो आपके मन भटकने का चांसेस है। क्योंकि हम ना, जब मेरे पास बच्चे आते हैं ना तो मैं अक्सर ये चीज फेस करता हूं। बच्चों ने BSc in animation में एडमिशन लिया हुआ है, वो पढ़ रहे हैं, एक साल कंप्लीट हुआ, आठ महीना कंप्लीट हुआ, नौ महीना क्या, तो अब उनको मजा नहीं आ रहा है। तो भाई यहां पे मजा लेने कौन आता है? मजा लेने के लिए चीजें नहीं होती है ना। आपने एडमिशन खुद से लिया था, अपने मन से लिया था, तो आप समझ लो कि मजा लेने की बात नहीं होती है। ये चीजें आपको दिमाग में रखना होगा कि आपका प्लान होना चाहिए, आपके पास एक गोल होना चाहिए। अगर कुछ भी गोल बनाओगे तभी जाकर आप सक्सेसफुल हो पाओगे, नहीं तो आप सक्सेसफुल अपने करियर में कभी नहीं हो पाएंगे। आपको एक गोल सेट करना होगा। ओके, आते हैं अगले पॉइंट। अगला है एक्सप्लोरिंग न्यू अपॉर्चुनिटीज। जी हां, मैंने कई सारे लोगों को देखा है, मेरे पास अक्सर मैं इंटरव्यूज जब लेता हूं तो उसमें बहुत सारे लोग आते हैं जिन्होंने आठ साल दस साल पहले मल्टीमीडिया या फिर एनिमेशन का कोर्स किया था एंड वो उसी पैटर्न पे उसी प्रोसेस पे काम कर रहे हैं, लेकिन वो नई चीजों को एक्सप्लोर नहीं कर रहे। आज सॉफ्टवेयर जब और दस साल पहले किए होंगे ना, तो आठ दस साल पहले जो सॉफ्टवेयर चलता था सीएस का वर्जन चलता था फोटोशॉप में, C S two, C S three, C S four, C S five, C S six, C C ये आया था फोटोशॉप सीसी, और आज है फोटोशॉप का 24 वर्जन। लाइक कि हेल एंड हेवन का डिफरेंस है मेरे भाई। तो तुम्हें जिस भी फील्ड में आपने पढ़ा है उसमें नई नई अपॉर्चुनिटीज जो आ रही हैं, नई नई जो स्किल्स हैं, इन सारी चीजों को आपको एक्सप्लोर करना पड़ेगा if you want to be a successful in your career. क्योंकि आज जो आपने सीखा, दो साल चार साल तक आपने वो किया, लेकिन पांचवें साल में कुछ ना कुछ नया आएगा, तो अगर उसको आप एक्सप्लोर नहीं करोगे तो आप पीछे रह जाओगे। और यही कारण है कि कई सारे लोगों को इंडस्ट्री से निकाल दिया जा रहा है, क्योंकि वो घिसा पिटा पुरानी चीजें हैं। जैसे हमने माया सीख लिया तो माया में मैं बहुत एक्सपर्ट हूं, लेकिन माया के साथ मुझे हुडनी का नॉलेज जरा सा भी नहीं है, ब्लेंडर का नॉलेज जरा सा भी नहीं है। तो प्रॉब्लम क्या होती है? प्रॉब्लम होती है कि जो नए बंदे आते हैं उनको माया और ब्लेंडर दोनों का ही नॉलेज होता है, तो वो लोग ये भी नहीं देखते कि एक्सपीरियंस है कि नहीं है। भैया जो एक्सपीरियंस होते हैं उनको हटा देते हैं और नया बच्चा को ले लेते हैं, कम सैलरी देना पड़ता है और उसको अपने हिसाब से ट्रेंड कर लेते हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपको टाइम टू टाइम अपने स्किल्स को और जो नई नई अपॉर्चुनिटीज है उन सबको एक्सप्लोर करना पड़ेगा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले और आखिरी पॉइंट की तरफ में, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दैट इज कि come out from your comfort zone. जी हां, आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना होगा। देखो, जब मैं पढ़ाई कर रहा था, पूरी पूरा गांव छोड़ो, हमारे गांव के आजू बाजू के आठ गांव के लोग इंजीनियरिंग, डॉक्टरी या फिर आ, सरकारी नौकरी की तरफ भाग रहे थे। वहीं पे मैंने रिस्क लिया था कि मुझे एनिमेशन एंड विजुअल इफेक्ट्स करना है, यानी कि मुझे एनिमेशन के फील्ड में जाना है, तब मैंने ये रिस्क लिया था। हालांकि I am like damn lucky कि मेरे मम्मी पापा ऐसे नहीं थे जिन्होंने मुझे कभी नहीं रोका। उन्होंने बोला कि तुम्हें जो करना है करो, और मैंने वो रिस्क लिया था। मैंने काफी चीजें सुनी है, काफी सारे लोगों ने मुझे ताने मारे हैं, काफी सारे लोगों ने मुझे बोला कि ये कर रहा है वो कर रहा है, इसमें कुछ नहीं है, पता नहीं इससे बढ़िया इंजीनियरिंग कर लेता, डॉक्टरी कर लेता, फलाना ढिंगाना। लेकिन मुझे पता था मेरा क्या स्किल है, मुझे पता था कि मुझे दिल कहां लगता है, मेरा दिमाग कहां काम करता है। तो ये चीजें मैं बड़ा एकदम श्योर शॉट में था और मैंने इसको चूज किया।
कंफर्ट जोन से मैं बाहर निकला। Maths, physics, chemistry, biology, accounts, arts, law, इन चीजों को मैंने छोड़ा क्योंकि ये मेरे कंफर्ट जोन थे। यहां पे मैं पढ़ रहा था, काफी दिन से पढ़ रहा था, तो मुझे पता था इसके बारे में। लेकिन एक ऐसी इंडस्ट्री को ज्वाइन करना जिसके बारे में कई लोगों को पता ही नहीं है भाई, 60-70% लोगों को पता ही नहीं था कि इंडस्ट्री क्या होता है। फिर भी मैंने वहां पे मैं आया, उसको ज्वाइन किया और ज्वाइन करके मैंने उसमें काम किया। तो मैंने पढ़ाई भी करी, उसमें जॉब भी किया, जॉब कर रहा हूं, खुद की स्टूडियो चला रहा हूं और काफी सारी चीजें हमने बना ली हैं उसी चीज पे। तो अब ये, अभी हम बोलेंगे कि अब, अब मेरा कंफर्ट जोन ये हो गया, अगर मुझे और कुछ करना है तो मुझे यहां से बाहर निकलना पड़ेगा, इस कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा, क्योंकि यहां पे अब मैं बहुत कंफर्ट हो गया हूं। तो अगर मुझे अगला स्टेप चढ़ना है, अगला लेवल पे जाना है, तो मुझे इस कंफर्ट जोन को तोड़ना होगा। सपोज मुझे एक स्टूडियो खोलनी है, अगर मैं इस बात से डर जाऊं कि यार यार पता नहीं प्रोजेक्ट्स आएंगे कि नहीं आएंगे, क्या होगा नहीं होगा, अब रूम का भाड़ा जाएगा, स्टूडियो का भाड़ा देना पड़ेगा, जितने सारे हमने सामान खरीद रखे हैं वो सब में एक पैसा लगेगा। तो अगर इस कंफर्ट जोन को, अगर इस डर से आगे बढ़ के अगर रिस्क नहीं लिया तो फिर मैं शायद कभी स्टूडियो नहीं खोल पाऊंगा। तो ये चीज होती है कि कंफर्ट जोन से बाहर आना, it's highly important for everyone. So उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अगर ये सात चीजें आप फॉलो करते हो, ट्रस्ट मी, तुम्हें किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी कि कोई तुम्हें आकर career के लिए गाइडेंस दे, तुम खुद अपना career बहुत ही इफेक्टिवली सेलेक्ट कर सकते हो। उम्मीद है कि आपको चीजें अच्छी लगी होगी, वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जो नीडी है उनके साथ भी इसे शेयर करें। एंड अगेन रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को बिना सब्सक्राइब किए हुए मत जाना, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और बेहतरीन टॉपिक के साथ। तब तक ले दीजिए हमें इजाजत। जय हिंद, जय भारत।